नमस्कार welcome you to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. नाउ जैसे मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में कहा था कि बात इवेंचुअली Nuclear War तक पहुंचेगी। नाउ अभी भी मेरी उम्मीद यहाँ पर यह है कि कोई यहाँ पर बड़ी गलती ना कर दे, कोई एक टैक्टिकल Nuclear वेपन भी ड्रॉप ना करे। मगर व्लादिमीर putin ने, जैसे आपको पता होगा, रशिया के न्यूक्लियर आर्सेनल को अलर्ट पे लगा दिया है और तब से हम देख रहे हैं कि लगातार दुनिया भर में एक ही क्वेश्चन पूछा जा रहा है। यहाँ पे आप देख पाएंगे बीबीसी का आर्टिकल है, would Putin press the nuclear button. और ये क्वेश्चन रेज करने का एक प्रॉपर वैलिड रीजन भी है, क्योंकि मेरा यहाँ पर यह मानना है कि कोल्ड वॉर से लेकर अब तक, एक्चुअली आप प्रीटी मच कह सकते हैं कि क्यूबन मिसाइल क्राइसिस से लेकर अब तक हम लोग एक Nuclear War के उतने करीब नहीं आए जितने आज के समय हम खड़े हैं। अब क्वेश्चन यहाँ पे आपका ये आएगा, तो putin ने रिसेंटली जो इंस्ट्रक्शंस दिए हैं कि न्यूक्लियर फोर्सेस हाई अलर्ट पे रहे, इसका मतलब क्या है? पहले अलर्ट पे नहीं थी क्या? इसका मतलब ये है कि रशिया कह रहा है कि अगर हम पे अटैक हुआ तो हम इमीडिएटली अटैक कर देंगे। न्यूक्लियर हाई अलर्ट की हिस्ट्री क्या है, 1991 में क्या हुआ था, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। मगर इस बीच एक और बहुत ही ज़्यादा बड़ी न्यूज़ आई है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। रशिया के कहने पर बेलारूस ने अपना नॉन न्यूक्लियर स्टेटस त्याग दिया है। इसका मतलब क्या है? यहाँ पे आप देखेंगे ये रशिया है, ये यूक्रेन, इन दोनों के बीच में जंग हो रही है। यूक्रेन के नॉर्थ में आपको मिलेगा बेलारूस। अभी तक क्या था कि रशिया की जो आर्मी है ये बेलारूस के जरिए यूक्रेन में इन्वेजन कर रही थी। अब बेलारूस ने यहाँ पर यह भी कह दिया है कि रशिया अपने Nuclear Missiles बेलारूस में डिप्लॉय कर सकता है, ताकि कल को अगर मान लो कि यूक्रेन पर एक जेन्युइन nuclear strike करनी हो तो रशिया के पास ऑप्शन रहे कि ना सिर्फ रशिया की धरती से बल्कि बेलारूस से भी ये स्ट्राइक रशिया कर सकता है। आप समझ सकते हैं कि अचानक से बेलारूस का ये स्टेप लेना कितना सीरियस है और यूएस भी इस पर्टिकुलर डेवलपमेंट को लेकर कितना ज़्यादा चिंतित है। और putin अगर ये स्टेप ले रहे हैं तो इसे आप खुद ही समझ सकते हैं, मुझे आपको बताने की आवश्यकता नहीं है, इसे आप खुद ही समझ सकते हैं कि ये वॉर, यूक्रेन की जो सारी इन्वेजन की वॉर थी, ये व्लादिमीर putin के प्लान के अकॉर्डिंग अभी तक नहीं गई है। यूक्रेनियंस ने बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस प्रेजेंट किया है। मैं अभी भी कहूँगा militarily Russia is far superior, मगर याद रखिएगा रशिया की एक ह्यूज बॉर्डर है, ये अपनी सारी सेना सीधा यूक्रेन की तरफ नहीं फेंक सकते। इनको इंश्योर करना होगा कि बाकी बॉर्डर में भी ये अलर्ट रहे, कोई और देश इन पर सरप्राइज अटैक ना कर ले। तो ये सब ध्यान में रखते हुए इमानुएल मैक्रोन ने रिसेंटली एक बहुत ही, मैं कहूँगा, इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दी थी। उन्होंने यहाँ पर यह कहा कि ये वॉर लंबी चलेगी, putin फंस गए हैं यहाँ पे, क्योंकि अब क्या है कि ना यूक्रेन हार रहा है ना रशिया प्रॉपरली जीत रहा है, बीच की स्थिति यहाँ पर बन चुकी है। और putin के लिए सबसे फ्रस्ट्रेटिंग बात यहाँ पर यह है कि कीव अभी तक फॉल नहीं किया, कीव में अभी भी यूक्रेन के सोल्जर्स डटे हुए हैं। और वैसे आप अगर देखो तो ईस्टर्न यूक्रेन में काफ़ी हद तक ये आप अगर मान लो ये जो लाइन अगर हम खींच दें, ईस्टर्न यूक्रेन में काफ़ी हद तक रशिया ने जो ये एरिया है कब्जा लिया है और ये छोड़ने नहीं वाले। ये मोस्ट प्रॉब्ली या तो हो सकता है कि इस रीजन को ये डिक्लेयर कर दे एज इंडिपेंडेंट कंट्री, या फिर शर्त यहाँ पर ये रखे कि ये सब रीजन यूक्रेन का पार्ट तभी बनेगा अगर करंट गवर्नमेंट यूक्रेन की कहती है कि हम अब पावर में नहीं रहेंगे और यूक्रेन में कंप्लीट एक पावर शिफ्ट किया जाएगा। ईदर वे ये सब होने नहीं वाला। इन दी एंड पॉसिबिलिटी है कि कीव में आपको काफ़ी वॉयलेंस देखने को मिलेगा। ऑलरेडी न्यूज़ आ रही है कि रशियन फोर्सेस कीव में फेस कर रहे हैं स्ट्रीट टू स्ट्रीट फाइटिंग को। और इस बीच रशिया की जो सरकारी न्यूज़ एजेंसी है तास, इसने एक ट्वीट कर दी थी। ट्वीट में लिखा था कि रशिया के 4300 सैनिक मारे जा चुके हैं। जैसे इन्होंने यहाँ पर ट्वीट करी, कुछ ही घंटों बाद ये ट्वीट इन्होंने डिलीट कर दी। बताया जा रहा है कि डिलीट इसलिए करिए क्योंकि इससे रशियंस का मोराल डाउन ना हो जाए। उसके अलावा putin ने फेसबुक को, वेरियस सोशल मीडिया वेबसाइट्स को स्लो कर दिया है या फिर ब्लॉक कर दिया अभी के लिए रशिया में, ताकि लोगों को प्रॉपर जानकारी ना मिल पाए, रशियंस को ये पता ना लग पाए कि कितने लॉसेस फेस कर रही है रशियन आर्मी इन यूक्रेन। और अब न्यूज़ यहाँ पर यह भी आ रही है कि जो आसपास के देश है यूक्रेन के, फॉर एग्जाम्पल डेनमार्क, हालांकि डेनमार्क एक इमीडिएट नेबर नहीं है, थोड़ा डिस्टेंस में है, डेनमार्क के प्रधानमंत्री ने यह कहा है कि अगर हमारे देश का कोई नागरिक यूक्रेन में लड़ने के लिए जाना चाहता है तो वो फ्री है। मतलब ये लोग कह रहे हैं कि हम ऑफिशियली यूक्रेन में आर्मी नहीं भेज रहे, मगर कोई अगर पर्सनल कैपेसिटी में जाना चाहता है यूक्रेन की तरफ से लड़ने के लिए, then he is free to join. और ये स्टेटमेंट अभी बहुत देश देंगे, बहुत से यंग एबल लोग, चाहे डेनमार्क हो या फिर बाकी कंट्रीज हैं, वहां से आएंगे यूक्रेन में रशियन फोर्सेस को कड़ी टक्कर देने के लिए। तो जब ऐसी स्थिति बन गई है, आप इमेजिन कर सकते हैं putin के पास ज़्यादा ऑप्शन नहीं है। एक बार को पॉसिबिलिटी है कि ये एक टैक्टिकल न्यूक्लियर बॉम्ब, एक छोटा न्यूक्लियर विस्फोट कर सकते हैं यूक्रेन को एक मैसेज सेंड करने के लिए कि अगला जो विस्फोट होगा ये बहुत बड़ा होगा और उसमें आप लोग बचेंगे नहीं। ये आप कह लीजिए putin का एक टैक्टिक हो सकता है यूक्रेन को सरेंडर करवाने का। नहीं तो putin ऐसे ही अपनी न्यूक्लियर फोर्स को अलर्ट पे ना रखते हैं। अब अलर्ट का मतलब क्या होता है कि कल को रशिया पे अटैक होता है न्यूक्लियर बॉम्ब से, तो मतलब कि बिल्कुल अटैक कर देंगे उसके बाद। देखिए वो तो एक बहुत ही कॉमन पॉलिसी है, वो तो नॉर्मल मोड है। अलर्ट जब ऑन होता है तो इसका मतलब ये है कि इन्होंने अपनी आर्मी को कह दिया है कि किसी भी सेकंड आपको हाई कमांड से, मॉस्को से ऑर्डर आ सकता है कि न्यूक्लियर बॉम्ब आपको गिराना है, तो आपका जो न्यूक्लियर ट्रायड है, मतलब कि आपकी जो सबमरीन है, आपकी जो नेवी से आप लॉन्च करेंगे nuclear missile, किसी फाइटर एयरक्राफ्ट से लॉन्च करोगे nuclear missile, या फिर लैंड से आप लॉन्च करोगे, आपका ट्रायड रेडी होना चाहिए इन अ मोमेंट्स नोटिस। ऐसा होना चाहिए कि बस मॉस्को से आपको मैसेज आया, लॉन्च द मिसाइल्स, और सीधा आपने मिसाइल लॉन्च कर दिए। और एक टाइम था हिस्ट्री में जब यूएस भी इसी टाइप के अलर्ट के अंडर रहता था। यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ 1991 से पहले के टाइम के बारे में। 1991 में क्या हुआ कि यूएसए के उस वक्त के जो प्रेसिडेंट थे George H W Bush, George Bush की बात नहीं कर रहा, वो तो बाद में आए थे, मगर जो उनके पिताजी थे जॉर्ज एच डब्ल्यू बुश, इन्होंने अपने उस वक्त के डिफेंस सेक्रेटरी डिक चेनी को ये कहा कि कंट्री का जो न्यूक्लियर अलर्ट है इसको ऑफ कर दो। यूएसए ने ये स्टेप लिया अपनी तरफ से और यूएसएसआर को ये कहा था कि अब मैं चाहता हूं कि आप लोग भी सेम स्टेप लीजिए, इससे एक ट्रस्ट बिल्डअप होता है, नहीं तो हमेशा एक डर लगा रहेगा कि कभी भी कोई भी देश न्यूक्लियर स्ट्राइक कर सकता है। तो यूएसए के न्यूक्लियर फोर्सेस का जो अलर्ट है ये अभी भी ऑफ है। रशिया ने सिंस जो ये अलर्ट है ऑन कर दिया है, इससे पॉसिबिलिटी काफ़ी हद तक बढ़ जाती है कि अगर putin के हाथों ये वॉर फिसल गई, अगर मान लीजिए न्यूज़ आ जाती है कि रशियन फोर्सेज बहुत लॉसेस सफर कर रही है, दसियों हजारों रशियन सैनिक यहाँ पे मारे जा रहे हैं, किएव कब्जे में नहीं आ रहा, तो कोई बड़ी बात नहीं है, Putin will use the tactical nuclear weapons. मगर मेरा यहाँ पर यह मानना है कि अगर मान लो रशिया कुछ हद तक एक टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन यूज करता भी है, उससे वर्ल्ड वॉर थ्री स्टार्ट नहीं हो जाएगी, इससे धरती पे पूरा सर्वनाश नहीं हो जाएगा। मोस्ट प्रॉब्ली होगा यहाँ पर क्या कि इंटरनेशनल ट्रेड बॉयकॉट हो जाएगा रशिया का। एक बार को इंडिया और चाइना भी रशिया की आलोचना करेंगे क्योंकि न्यूक्लियर वेपन को यूज करना is the ultimate red line, के ये लाइन आपको क्रॉस नहीं करनी, ये आपने अगर क्रॉस कर दी तो फिर मैं नहीं मानता कि उस केस में बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। एक्चुअली आप सोच कर देखिए, बहुत ही मुश्किल हो जाएगा इंडिया और चाइना के लिए रशिया के समर्थन में बात करना, इवन न्यूट्रल रहना भी बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। फिर हमको यहाँ पर यह भी देखना होगा कि जो टैक्टिकल न्यूक्लियर ये ड्रॉप करते हैं यूक्रेन में, ये किसी बड़े शहर में करेंगे या फिर किसी खुले मैदान में, ये भी पॉसिबिलिटी है। मैं ये भी रूल आउट नहीं करूंगा, यूक्रेन बहुत बड़ा देश है, कई इनके खुले मैदान भी है जहाँ पे बहुत कम आबादी है, तो वहाँ पर भी विस्फोट कर सकते हैं ये, और ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि ये डेमोन्स्ट्रेशन है, अगला जो ये मिसाइल है ये जाएगा किसी बड़े शहर में, तो ये भी पॉसिबिलिटी है। उस केस में नेटो रशिया पे अटैक नहीं करने वाला, ना यूएस अटैक करेगा। यही होगा कि इंटरनेशनल ट्रेड एम्बार्गो हो जाएगा, कई देश रशिया से बहुत ही लंबे सालों तक ट्रेड करना बंद कर देंगे, और इन पर जो सैंक्शंस हैं, आप जो भी सैंक्शंस इमेजिन कर सकते हैं, बुरे से बुरे, स्विफ्ट में भी आप अगर देखो तो अभी के लिए रशिया के ऑलमोस्ट सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट बैंक्स जो है ये, ये बैन हो चुके हैं फ्रॉम ग्लोबल ट्रांजैक्शन। हो सकता है कि उस वक्त हंड्रेड परसेंट हो जाए, रशिया ऑयल नेचुरल गैस भी सेल ना कर पाए, ये स्थिति आ सकती है। मगर वर्ल्ड वॉर थ्री वगैरह कुछ नहीं होने वाली। ऐसा नहीं है कि रशिया के टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन यूज करने के बाद बस प्रलय आ जाएगी। बट ऑफ कोर्स याद रखिएगा, मैं यहाँ पर यही कहूँगा कि अभी बहुत सारे इफ्स एंड बट्स आपके सामने हैं कि अगर ऐसा हुआ तो ऐसा होगा। तो देखना यहाँ पे ये होगा कि इवेंचुअली रशिया और यूक्रेन के बीच में अभी जो पीस टॉक्स शुरू होंगी उसमें क्या नतीजा निकल के आता है, क्या एक लीडर वहाँ पे पीछे हटता है, क्या यहाँ पर कोई वाइज बात होती है, दोनों कंट्रीज एक दूसरे की बात समझ पाती है। अगर मान लीजिए पीस टॉक्स में ही ब्रेक थ्रू हो जाता है तो ऑब्वियस सी बात है putin को भी ये nuclear missile यूज़ करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। मगर पीस टॉक्स अगर फेल कर जाती है, रशिया को कंप्लीट यूक्रेन में इन्वेजन करने में प्रॉब्लम आती है, तब पॉसिबिलिटी काफी हद तक बढ़ जाती है एक न्यूक्लियर स्ट्राइक की।
और फाइनली यहाँ पर मैं
ये भी ऐड कर दूं कि अगर आप लाइफ में एक बार प्रॉपरली upsc एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको मिलेगा ये लिंक upsc CSE plus का, यहाँ पे करो क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे unacademy का UPSC combo package, जिसके अंदर ना सिर्फ प्रीलिम्स और मेंस, ऑप्शनल की भी तैयारी आपकी हो जाएगी in a single purchase. Optional आपकी चॉइस का होगा, history, geography, political science, whichever you choose. Simply यहाँ पे आपको क्लिक करना है, सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करना है पिक ए प्लान पर। और अगर आपके पास अभी टाइम है, 2-3 साल का टाइम है, आराम से 2024-25 में एक प्रॉपर अटैम्प्ट देना upsc का, तो जो 36 महीने का कोर्स है ये भी आप कर सकते हैं परचेज। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं, you do not have to pay these prices. Simply यहाँ पर कोड यूज़ करो PD10 and the prices will start falling. तो यूज़ करिए यहाँ पर code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.